नमस्कार, जय जोहार। क्या आप भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी मेमोरी टेक्निक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि CGVYAPAM TOPPER आपको पढ़ाए? तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classe ऐप। यहाँ 10 से अधिक गवर्नमेंट एग्जाम्स क्रैक करने वाले और CGVYAPAM टॉप करने वाले योगेंद्र सर CGPSC और CGVYAPAM के अंतर्गत होने वाले सभी एग्जाम्स की तैयारी कराएंगे। तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes app to be the best, learn from the best.
Good morning सभी को। एमसीक्यू के सीरीज में हम आगे देखते हैं क्वेश्चन। ठीक है, ये क्वेश्चन, अ, बेसिकली जो आपके शिक्षा का अधिकार अधिनियम उनके तहत है, शिक्षा का अधिकार अधि-, अधिनियम उनके तहत है। ठीक है, देख लेते हैं। विधि के विषय के रूप में, ठीक है, विधि के विषय के रूप में शिक्षा किस सूची में आता है? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट भी है, और अगर आप थोड़ा सा डीप पढ़ेंगे तभी आप ये आपसे बन जाएगा, बन पाएगा। विधि के विषय के रूप में, विधि मतलब होता है आपका कानून, विधि मतलब क्या होता है? कानून, है ना। अब कानून की बात कर रहा है और किस संबंध में कर रहा है? शिक्षा के संबंध में। तो ये क्वेश्चन है आपका क्या? शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 किससे संबंधित है? राइट टू एजुकेशन 2009 से संबंधित है। ठीक है, अब ये बोल रहा है कि शिक्षा किस सूची में आती है। ठीक है, तो आपने अगर थोड़ा बहुत भी कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ा होगा तो वहां कानून बनाने की तीन सूचियां हैं, तीन लिस्ट है। पहला है संघ सूची, संघ सूची, दूसरा है राज्य सूची, ठीक है, और तीसरा है समवर्ती सूची, समवर्ती सूची, है ना, और एक आता है अवशिष्ट सूची, अवशिष्ट सूची। ठीक है, तो बोल रहा है कि शिक्षा किस सूची में आती है, है ना, किस शिक्षा किस सूची में आती है। तो देखिए शिक्षा जो आती है आपकी समवर्ती सूची में आती है। किसमें आती है? समवर्ती सूची में आती है। और पहले शिक्षा किस सूची में थी भाई? पहले थी राज्य सूची में, अभी आती है समवर्ती सूची में। पहले थी राज्य सूची में, राज्य सूची में थी। अब आपके मन में एक सवाल आएगा कि ये सूची क्या है। देखिए, संघ सूची मतलब इस लिस्ट में वो सब्जेक्ट है जिसपे केवल केंद्र सरकार कानून बनाएगी। ठीक है, एकदम क्लियर वर्ड में बता रहा हूं। संघ सूची, इसमें केवल वे सब्जेक्ट है जिसपे केंद्र सरकार कानून बनाएगी। राज्य सूची, इसमें वे सब्जेक्ट है जिसमें केवल राज्य सरकार कानून बनाएगी। समवर्ती सूची, ऐसी सूची जिसमें केंद्र सरकार भी और राज्य सरकार भी दोनों कानून बना सकती है, पर अगर विवाद होगा तो किसका कानून मान्य होगा? केंद्र सरकार का कानून मान्य होगा। उसके बाद आता है अवशिष्ट सूची। अवशिष्ट सूची मतलब जो इन तीनों चीजों में नहीं है, जो सब्जेक्ट, वो किसमें आती है? अवशिष्ट सूची में। और अवशिष्ट सूची में कानून बनाता है केंद्र सरकार। तो अगर हम देखेंगे कि कब 1976, ठीक है, कौन सा बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा पांच चीजों को, है ना, किससे, राज्य सूची से हटाकर किस पे ला दिया गया था? समवर्ती सूची में ला दिया गया था, जिसमें आपका एक था शिक्षा। शिक्षा अब किसमें है? समवर्ती सूची में। कब से? बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 से। पहले किसमें थी ये? राज्य सूची में थी। काफी डिटेल से मैं बता दिया, ये क्वेश्चन आता ही आता है। समवर्ती सूची में है जी शिक्षा, इस पे कानून दोनों बना सकते हैं, केंद्र और राज्य सरकार। संविधान के संविधान के किस संशोधन से शिक्षा एक मौलिक अधिकार बना? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। संविधान के किस संशोधन से शिक्षा एक मौलिक अधिकार बना? पहले मैं बता देता हूं मौलिक अधिकार होता क्या है। मूल मतलब होता है जड़, बेस, वो अधिकार जो आपको जिंदा रहने के लिए जरूरी है। बहुत शॉर्ट में बता रहा हूं, जिंदा रहने के लिए जरूरी है। अगर ये अधिकार आपके पास नहीं होगा ना तो कोई भी आपको मार सकता है, सरकार भी आपको मार सकती है। वो अधिकार जो आपके जिंदा रहने के लिए जरूरी है, आपके सर्वांगीण विकास के लिए जरूरी है, उन अधिकारों को बोलते हैं मौलिक अधिकार, फंडामेंटल राइट्स। ठीक है, तो अब शिक्षा भी एक मौलिक अधिकार है। आपसे शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार कोई नहीं छीन सकता, कोई भी नहीं, इवन राज्य सरकार, सुप्रीम कोर्ट, जिसका भी नाम ले लो, कोई नहीं छीन सकता। जब तक आप जिंदा हो आप पढ़ सकते हो, मरने के बाद कोई गारंटी नहीं है भाई, है ना। तो शिक्षा एक मौलिक अधिकार है और मौलिक अधिकार कोई नहीं छीन सकता, और मौलिक अधिकार को तुम त्याग भी नहीं सकते कि मेरे को ये नहीं चाहिए। ठीक है, शिक्षा पहले मौलिक अधिकार नहीं था, इसको मौलिक अधिकार बनाया गया। कब? छियासीवां संविधान संशोधन 2002 द्वारा शिक्षा को क्या कर दिया गया? मौलिक अधिकार बना दिया गया। और मौलिक अधिकार में कौन से अनुच्छेद में जोड़ा गया? 21 ए। किसमें? 21 ए में है अनिवार्य शिक्षा का अधिकार। 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा दी जाएगी। निःशुल्क, पैसा नहीं लगेगा, अनिवार्य मतलब जरूर दी जाएगी। ठीक है, ये हो गया।
सेम यही बात आप में, आपके किस में कही गई है? आरटीई में कही गई है, राइट टू एजुकेशन, 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा। एक शिक्षा का ही मौलिक अधिकार ऐसा है मेरे दोस्तों जो मौलिक अधिकार भी है, ठीक है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व भी है और मौलिक कर्तव्य भी है, ये तीनों जगह है, ठीक है। ये हो गया। इसमें संविधान के किस संशोधन से शिक्षा को एक मौलिक अधिकार बनाया गया है? तो आंसर होगा छियासी संविधान संशोधन 2002, ठीक है। उसके बाद भारतीय संविधान के, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, भारतीय संविधान ये आना ही है, डन है, एक लाख परसेंट श्योर है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में 6 से 14 आयु वर्ग के बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का आयोजन किया गया है? वही मौलिक अधिकार इक्कीस ए, इक्कीस ए में क्या जोड़ा गया है? निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा। अभी इसके ऊपर डिस्कशन हुआ है, ठीक है। बेसिक शिक्षा हेतु महात्मा गांधी ने किस पाठ्यक्रम पर जोर दिया गया? बहुत जबरदस्त सवाल है। बेसिक शिक्षा हेतु महात्मा गांधी ने, महात्मा गांधी ने 1937 में वर्धा में क्या किया? शिक्षा सम्मेलन की अध्यक्षता की। क्या किया? शिक्षा सम्मेलन की अध्यक्षता की, है ना, शिक्षा सम्मेलन की अध्यक्षता की, ठीक है। इस पे महात्मा गांधी जी ने कहा जो हमारी शिक्षा होनी चाहिए वो कैसी होनी चाहिए? हस्तकला, हस्तकला आधारित शिक्षा, आधारित शिक्षा, जिसमें बालकों को क्या सिखाया जाएगा? एक कोई भी कला सिखाई जाएगी जीवन जीने के लिए, जीवन यापन करने के लिए बालकों को कोई भी जिसमें उसकी रुचि हो, कोई भी हस्तकला सिखाई जाएगी, ठीक है। हस्तकला में आपके मिट्टी के बर्तन बनाना, है ना, सूत काटना, चरखा चलाना, जो भी एक स्किल, दैट्स कॉल एक स्किल सिखाया जाएगा। क्यों? ताकि वो भावी जीवन में क्या कर सके, अपना जीवन जी सके, सम्मान से जीवन जी सके, उनको रोजगार प्राप्त हो सके। इसीलिए गांधी जी ने 1937 में वर्धा में एक शिक्षा सम्मेलन की अध्यक्षता की, ठीक है, जिसमें हस्तकला आधारित शिक्षा की बात की और बालकों को क्या सिखाया जाएगा? शिक्षा के कोई हस्तकला स्किल सिखाया जाएगा, जिसके द्वारा अगर स्कूल में वो कुछ बनाते हैं तो उस प्रोडक्ट को बेच के उस स्कूल का खर्चा भी निकाला जाएगा। ये बात कही गई और इसी को कहते हैं क्या? गांधी जी का बेसिक शिक्षा, है ना। 1937 में जो प्रस्तुत किए हैं हस्तकला वाला, इसको कहते हैं बेसिक शिक्षा, इसी को कहते हैं बुनियादी शिक्षा, इसी को कहते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट नई तालीम। क्या? नई तालीम। देखिए जी, मैकाले जी की जो अंग्रेजी आधारित शिक्षा थी ना, उससे गांधी जी संतुष्ट नहीं थे। वो कहते थे कि इस अंग्रेजी आधारित शिक्षा में तो हम वापस गुलाम बनते जा रहे हैं, अंग्रेजों के अंग्रेजी पढ़ रहे हैं, अंग्रेजी हरकतें कर रहे हैं, वापस अंग्रेजों के गुलाम बनते जा रहे हैं। तो गांधी जी ने 1937 में वर्धा में एक शिक्षक सम्मेलन के शिक्षा सम्मेलन की अध्यक्षता की और वहां एक शिक्षा का नया प्रारूप तैयार किया, जिसमें कहा गया कि बच्चों को प्राथमिक शिक्षा में, स्कूली शिक्षा में क्या देना है, हस्तकला की भी शिक्षा देनी है। शिक्षा तो देनी भी है, साथ ही एक स्किल भी सिखाना है, जिससे क्या करे वो हमारी भारतीय संस्कृति को बढ़ा सके, है ना, और स्वतंत्रता पूर्वक जीवन यापन कर सके। ठीक है, उसी शिक्षा व्यवस्था को हम कहते हैं बेसिक शिक्षा या बुनियादी शिक्षा या नई तालीम। ठीक है, तो कौन सी? हस्तकला केंद्रित शिक्षा। ठीक है, आगे देखते हैं, इनमें से कौन सा अनुच्छेद कहता है कि धर्म भाषा के आधार पर, बहुत अच्छा है, आधारित अल्पसंख्यक अपने अनुसार शिक्षण संस्थानों की स्थापना कर सकते हैं। देखिए मौलिक अधिकार आप पढ़े होंगे, है ना, तो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार आप पढ़े होंगे, ठीक है, और संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार पढ़े होंगे, तो उसमें से है हमारे यहाँ ये व्यवस्था है कि जो सबसे पहले तो ये बोलते हैं कि सरकारी स्कूलों में धार्मिक शिक्षा नहीं देनी है। हमारे यहाँ यही नियम है कि सरकारी स्कूलों में कोई भी धार्मिक शिक्षा नहीं देनी है। ठीक है, ओवरव्यू बता रहा हूं। लेकिन सरकार बोलती है कि जो अल्पसंख्यक लोग हैं, जिनकी संख्या कम है, वो जो बहुत कम लोग हैं, अल्पसंख्यक हमारे यहाँ छह है, बौद्ध, जैन, सिख, मुस्लिम, फारसी और एक और है, नाम याद नहीं आ रहा है, लिखने से समझ में आ जाएगा। ठीक है, बौद्ध, जैन, सिख, मुस्लिम, फारसी, एक और है, याद नहीं आ रहा है। ठीक है, छह लोगों को क्या किया गया है, अल्पसंख्यक माना गया है। इन लोग, ये अल्पसंख्यक लोग अपने धर्म और भाषा के आधार पर शिक्षण व्यवस्था बना सकते हैं, केवल ये छह लोग, सामान्य लोगों को नहीं है। तो ये छह को शिक्षण स्कूल बनाने की जो परमिशन है वो कौन से अनुच्छेद से मिली है? तो भैया वो अनुच्छेद है आपका तीस दो, धर्म भाषा के आधार पर क्या करना, शिक्षण व्यवस्था, अपनी शिक्षण संस्थान बनाना। ठीक है, सॉरी तीस एक, तीस एक के आधार पर, तीस एक के आधार पर मिली है। ठीक है, अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण उनतीस और अल्पसंख्यक भाषा और शिक्षण संस्थान की स्थापना अनुच्छेद तीस एक। ठीक है, समझ में आ गया ये।
चलिए आगे देखते हैं, अनुच्छेद तीस एक, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। प्राथमिक विद्यालय में मिड डे मील मध्यान्ह भोजन योजना कार्यक्रम प्रारंभ करने के प्रमुख कारण क्या थे भाई? चलिए ये तो आपके बड़े बड़े एग्जाम में जब पीएससी एससी में इसमें निबंध भी लिखने आता है, है ना। क्या है इसका कारण? ठीक है, भारत सरकार ने उन्नीस सौ पंचानवे में, कब? भारत सरकार ने उन्नीस सौ पंचानवे में mid day meal, mid day meal MDM योजना शुरू की। क्यों शुरू की? समाज के विस्तार करने के लिए? बिल्कुल नहीं। रोजगार वृद्धि करने के लिए? बिल्कुल नहीं। अध्यापकों के विकास के लिए? बिल्कुल नहीं। नामांकन संख्या बढ़ाने के लिए। इसकी कहानी बता देता हूं भाई, ठीक है। जब क्या हुआ, एक समय में देख, देखा गया कि बच्चे स्कूल तो आ रहे हैं पर रेगुलर स्कूल नहीं आ रहे हैं। प्राथमिक में, माध्यमिक में बच्चे स्कूल आ रहे हैं, ठीक है। प्राथमिक और माध्यमिक में मिलता है खाना, आठवीं, छठवीं सातवीं वाले, आठवीं वालों तक को मेरे ख्याल से खाना मिलता है, है ना। तो बच्चे प्राथमिक में और माध्यमिक में स्कूल तो आ रहे हैं लेकिन कंटिन्यू स्कूल नहीं आ रहे हैं। दूसरा, कुछ समय बाद स्कूल छोड़ दे रहे हैं, ठीक है। जब सर्वे कराया गया तो पूछा गया कि बच्चे भाई क्यों स्कूल नहीं आ रहे हैं, तो इसमें आपको जान के हैरानी होगी कि सबसे बड़ी बात आई कि बच्चे क्या हैं, कुपोषित हैं। बच्चों में, बच्चों को ढंग से खाना नहीं मिल रहा है, वो कुपोषित है, इसीलिए वे तीन घंटे चार घंटे स्कूल में नहीं बैठ पा रहे हैं, कमर झुक जा रहा है, थक जा रहे हैं, इसीलिए बच्चे क्या करते हैं, स्कूल आ नहीं रहे हैं, ठीक है। तो सरकार ने बच्चों को पोषण युक्त खाना खिलाने के लिए, पोषण युक्त खाना खिलाने के लिए जिससे बच्चे क्या होए, सुपोषित होए और स्कूल में बैठ सके, इसीलिए मिड डे मील योजना शुरू की। ऐसा नहीं भाई खाना तो वो घर में भी खा रहे हैं क्या, पर पोषित खाना खा रहे हैं क्या, नहीं, और जिससे उनको पूरा न्यूट्रिशन मिल नहीं पा रहा है। तो ये न्यूट्रिशन देने के लिए बच्चों को क्या किया गया, मिड डे मील प्रारंभ किया गया। मिड डे मील के कारण ही बच्चे अब तीन घंटा चार घंटा स्कूल में बैठ सकते हैं, जिससे क्या है, बच्चों की नामांकन संख्या स्कूल में बढ़ेगी। आप इस बात को समझिए, बच्चे भाग जा रहे थे स्कूल से, स्कूल नहीं आ रहे थे, स्कूल छोड़ देते थे, क्यों? क्योंकि वो कमजोर थे। तो भैया उनको अच्छे से खिलाओ ताकि वो स्कूल में बैठे और क्या हो, नामांकन संख्या बढ़े, ठीक है।
उसके बाद राष्ट्रीय बाल श्रम श्रम उन्मूलन प्राधिकरण की स्थापना कब की गई? बाल श्रम क्या होता है भाई? चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को जोखिमपूर्ण स्थानों पर क्या करना, नियुक्ति नहीं देना। तो इसका जो आपका आंसर होगा, आंसर होगा डी। कब? 26 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे। शोषण के विरुद्ध अधिकार है ना, मौलिक अधिकार में पढ़े हैं ना, शोषण के विरुद्ध अधिकार तेईस और चौबीस है ना, जिसमें बोला जाता है कि बच्चों का खरीद फरोख्त बंद हो, बच्चों को खतरनाक रासायनिक स्थानों पर चौदह से कम उम्र के बच्चों को क्या करना, नियुक्ति नहीं देना, नौकरी नहीं देना, वही है आपका बाल श्रम। ठीक है, इसका आंसर होगा प्राधिकरण की स्थापना की गई 26 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे। आगे बढ़ते हैं, ये बहुत अच्छा है, है ना, इसके बारे में देखते हैं। भारत में बाल विवाह निषेध, बाल विवाह निषेध अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? चलिए भाई, पारित किया गया किस वर्ष? बाल श्रम निषेध अधिनियम है ना, बाल विवाह अधिनियम कब पारित किया गया? इसका ऑप्शन होगा 2006। लागू कब हुआ? जून 2000, ए सॉरी नवंबर 2007 से। लागू कब हुआ? एक नवंबर 2007 से। ठीक है, बाल विवाह निषेध अधिनियम पारित बोल रहा है भैया, पारित संसद में कब हुआ? 2006 में। लागू कब हुआ? 1 नवंबर 2007 में। और इसमें कहा गया लड़के की आयु कितनी? 21 वर्ष। लड़की की आयु कितनी? 18 वर्ष रहेगी। ठीक है, 18 वर्ष रहेगी। अब ये तो आया अधिनियम कब? 1907 में। इससे पहले जो अधिनियम चलता था उसको बोलते थे शारदा एक्ट। शारदा एक्ट कब? 1930 को आया था बाल विवाह के विरोध में। शारदा एक्ट 1930, इसको बदल के क्या किया गया? बाल विवाह निषेध अधिनियम। कब पारित किया? 2006 को। लागू किया कब? 2007 को। लड़के की आयु 21 वर्ष, लड़की की आयु 18 वर्ष। ठीक है, अगर आप बाल विवाह करवाते हो तो आपको एक लाख रुपए का जुर्माना और दो साल की सजा हो सकती है। ठीक है, एक लाख का जुर्माना और दो साल की सजा हो सकती है। सर्वाधिक बाल विवाह अपने यहाँ होता है कहाँ? राजस्थान में, उसके बाद बिहार में, और सबसे कम होता है हिमाचल प्रदेश में। अब देखते हैं, इसमें भी अमेंडमेंट किया गया, बाल विवाह संशोधन, बाल विवाह संशोधन कब? 2021। बाल विवाह संशोधन कब? 2021। कौन किया है? महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने किया है संशोधन 2021। इसके अनुसार अब, ठीक है, बॉयज की आयु कितनी होनी चाहिए? 21 वर्ष, और गर्ल की भी आयु होनी चाहिए 21 वर्ष। ठीक है, ये हो गया। चलिए भाई एक बार देख लेते हैं भारत में बाल विवाह, इससे क्वेश्चन आएगा इसीलिए मैं बता रहा हूं आपको, है ना। बाल विवाह निषेध अधिनियम पारित हुआ 2006 में, लागू हुआ 1 नवंबर 2007 में। इससे पहले चलता था शारदा एक्ट 1930 का बना हुआ अंग्रेजों का, ठीक है। ये दोनों एक्ट के अनुसार लड़के की आयु अठारह इक्कीस वर्ष और लड़की की आयु 18 वर्ष होनी थी। फिर इस पे संशोधन किया गया, अगर आप बाल विवाह कराते हो तो एक साल का 1 लाख रुपए जुर्माना और 2 साल की सजा हो सकती है। ठीक है, 1 लाख रुपए जुर्माना और 2 साल की सजा हो सकती है। ठीक, ये हो गया। अभी यहाँ पे आयु कितनी थी? 21 वर्ष और 18 वर्ष। फिर आया बाल विवाह संशोधन अधिनियम उन 2021, इसमें दोनों की आयु कितनी कर दी गई है? 21 21 वर्ष। क्वेश्चन आएगा कि बालिका की आयु कितनी वर्ष है, तो वो भी अब 21 वर्ष हो गई है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आ गया, शारदा एक्ट किससे संबंधित है? शारदा एक्ट है बाल विवाह से। कब? 1930। इसको बदला गया, इसको बदला गया किससे? बाल विवाह अधिनियम 2006 से। फिर इसका संशोधन हुआ 2021 में। ये दोनों में लड़के और लड़की की आयु कितनी थी? 21 वर्ष और 18 वर्ष। इसमें कितनी हो गई? 21 वर्ष और 21 वर्ष। ठीक है, आगे देख लेते हैं। सर्व शिक्षा अभियान, ठीक है, सर्व शिक्षा अभियान किससे संबंधित है बताइए भाई। आप लोग गवर्नमेंट स्कूल जाते होगे ना, तो ऐसे पेंसिल पेंसिल की एक फोटो बनी रहती है, उस पे लड़का और लड़की बैठे रहते हैं और स्कूल के सबसे फ्रंट में रहता है सर्व शिक्षा अभियान का फोटो, सब पढ़ो सब बढ़ो, है ना। तो ये किससे संबंधित है भाई? आपकी प्राथमिक शिक्षा से। सर्व शिक्षा अभियान किससे संबंधित है? प्राथमिक शिक्षा से। देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बेसिक शिक्षा या नई तालीम का अन्य नाम है, बताइए भाई। अभी पढ़े थे अपन क्या? वर्धा शिक्षा योजना। कौन? गांधी जी। कौन? गांधी जी ने अध्यक्षता की थी सम्मेलन की। कब? 1937 में। क्या कहा? कि हस्तकला भी सिखाना है। उसका नाम क्या है? बेसिक शिक्षा, बुनियादी शिक्षा या नई तालीम। ठीक है, किस क्षेत्र में सुधार के लिए ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड शुरू किया गया? देखिए भाई, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड किसमें? आपका प्राथमिक शिक्षा में। किसमें? आपका प्राथमिक शिक्षा में सुधार के लिए क्या आ, आ, क्या शुरू किया गया? ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड शुरू किया गया। ठीक है, प्राथमिक शिक्षा, इसमें क्या था, बच जो प्राथमिक विद्यालय है ना वहां पे बुनियादी सुविधाएं उपलब्ध कराना, ठीक है, बुनियादी सुविधाएं उपलब्ध कराना, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड, ठीक है। देखिए अधिकतर जो प्रयास होंगे ना शिक्षा से संबंधित वो आपके प्राथमिक शिक्षा में ही होंगे, क्योंकि अगर नींव मजबूत हो गई ना तो बच्चा आगे सरवाइव कर लेगा, अगर नींव ही मजबूत नहीं रहेगी तो बच्चा सरवाइव नहीं कर पाएगा। बालकों को बालकों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम है ना, आर टी ई 2009, ठीक है, पारित किया गया कब? 2009 में। लागू कब किया गया जी? पारित मतलब कानून बना, और लागू कब किया गया? 1 अप्रैल 2010 को। कब? 1 अप्रैल 2010 को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा, जिसके तहत क्या किया गया? 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा की बात की गई है। आरटीई एक्ट के अनुसार, आरटीई एक्ट के अनुसार शिक्षक के हेतु प्रति घंटे कार्य सप्ताह बहुत इंपॉर्टेंट है, कितने हैं? 45। एक सप्ताह में अपने को कितने काम करने हैं? 45, ठीक है, एक सप्ताह में अपने को कार्य करना है 45। और ये जो 45 कार्य है ना, ये शिक्षण प्लस गैर शिक्षण दोनों काम मिला के, पढ़ाना भी, पेपर चेक करना भी, एक्टिविटी कराना भी, ठीक है। इसमें देख लेते हैं आपके आरटी 2009 के द्वारा, ठीक है, प्राथमिक शाला कितने दिन लगेगी? 200 दिन। और माध्यमिक कितने दिन लगेगी? 1 से 5 200 दिन लगेगी। माध्यमिक 220 दिन लगेगी। 6 से 8 कितने दिन लगेगी? 220 दिन लगेगी। प्राथमिक शाला में कितने घंटे पढ़ाई होगा? 800 घंटे। माध्यमिक शाला में कितने घंटे पढ़ाई होगा? 1000 घंटे, ठीक है। और शिक्षक कितने घंटे कार्य करेगा? 45 45 घंटे, ठीक है। एक सप्ताह में काम कितना करेगा? 45 घंटा करेगा भाई, ठीक है। ये पूरा डिटेल हो गया, इससे क्वेश्चन आते हैं, है ना। इसमें स्कूल का वर्किंग डे 1 से 5 तक 200 दिन होगा, ठीक। 1 से 6 से 8 तक 220 दिन का होगा वर्किंग डे, ठीक है, दिन, ठीक है। कक्षा लिख देते हैं यहाँ, समझ आएगा। घंटा कितने घंटे पढ़ाई होगा, कितने घंटे स्कूल लगेगा? 800 घंटे, और इसमें 1000 घंटे, ठीक है। और शिक्षक कितने सप्ताह में कितने घंटे काम करेगा? 45, 45 घंटे सप्ताह में शिक्षक काम करेगा, ठीक है। काम कैसा होगा? शिक्षण और गैर शिक्षण कार्य दोनों को मिला के।
ग्रामीण बच्चों की अच्छी अच्छी शिक्षा उपलब्ध कराने हेतु केंद्र सरकार द्वारा कौन सा विद्यालय खोला गया है? ठीक है, मॉडल स्कूल, सैनिक स्कूल, नवोदय विद्यालय, केंद्रीय विद्यालय। ग्रामीण बच्चों की बात कर रहा है, इस पे होगा नवोदय विद्यालय। ठीक है, नवोदय विद्यालय सुने हो ना, नवोदयंस काफी अच्छा स्कूल है, काफी हाई लेवल की वहाँ पे आ, आपका जवाहर नवोदय विद्यालय के नाम से जाना जाता है। आपका काफी हाई, अच्छा हाई तो नहीं बोला, अच्छा एजुकेशन होता है वहाँ का, है ना। मॉडल स्कूल तो जो आपके शहर में इंग्लिश मीडियम है वो मॉडल स्कूल है। सैनिक स्कूल जो सेना, जिसमें पढ़ाई के साथ सेना की भी ट्रेनिंग दी जाती है अपने अंबिकापुर में, वो हो गया। ठीक है, नवोदय विद्यालय अपने यहाँ दुर्ग में भी है, बहुत जगह है जहाँ ग्रामीण बच्चों को शिक्षा दी जाती है, इसका एंट्रेंस एग्जाम होता है। केंद्रीय विद्यालय केंद्र सरकार के विद्यालय जिसमें अधिकतर आपके Railway और केंद्र सरकार के कर्मचारियों के बच्चे पढ़ते हैं। ठीक है, ये हो गया, है ना। और नवोदय विद्यालय से बहुत अच्छे प्रोडक्ट निकलते हैं। हमारे गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई भी नवोदय विद्यालय के ही प्रोडक्ट हैं। ठीक है, आगे देखते हैं। एनसीईआरटी द्वारा राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा कब प्रस्तुत की गई भाई? देखिए, है ना, NCP national curriculum framework, NCF national curriculum framework, अभी आपका चल रहा है एनसीएफ 2005। कौन सा चल रहा है? 2005। और ये कौन से नंबर का है? फोर्थ नंबर का है। कौन से नंबर का है ये? फोर्थ नंबर का है, है ना। सबसे पहले एनसीएफ आया था आपका, इससे पहले और कब आया था? ठीक है, 75 में आया था, फिर बेस्ट ऑफ माय नॉलेज 88 में आया था, फिर 2000 में आया था, फिर 2005 में आया। ठीक है, 75, 78, 2000 और 2005 में आया। कुल चार एनसीएफ हो गए। अभी अपन चल रहे हैं एनसीएफ 2005 में। अभी नया एनसीएफ भी आ गया भैया, और वो है 2023, नया एनसीएफ 2023, जो किसके उद्देश्यों को पूरा करने के लिए? एनईपी 2020 के उद्देश्यों को पूरा करने के लिए एनसीएफ 2023 आ चुका है। ठीक है, तो अभी जो चल रहा है एनसीईआरटी कब प्रस्तुत की गई? 2005। ठीक, भारतीय संविधान में 6 से 14 वर्ष के आयु वर्ग के बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा कौन से अधिकार को शामिल किया है? पहले इस पे डिस्कस हो चुका है 21 ए, कब? 2002 छियासी संविधान संशोधन अनुच्छेद 86 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, है ना, साल 2002 अनुच्छेद 21 एक, 6 से 14 वर्ष के बालक को क्या शिक्षा, निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा।
वर्तमान में निःशक्त बच्चों की शिक्षा के लिए कहा गया है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। निःशक्त बच्चे, पर्सन विथ डिसेबिलिटीज, जिनके कुछ शरीर में प्रॉब्लम है या कुछ बोल सकते हैं दिव्यांग है, है ना, तो निःशुल्क एवं अनिवार्य, सॉरी निःशक्त बच्चों की शिक्षा। विशेष शिक्षा नहीं होगा, समावेशी शिक्षा नहीं होगा, आपका क्या होगा? समावेशी शिक्षा, इंक्लूसिव एजुकेशन। मैं एक चीज बता देता हूं आपको, चाहे विकलांग बच्चा हो या दिव्यांग बच्चा और सामान्य बच्चा, आपको दोनों को एक साथ पढ़ाना है, आप उनको अलग-अलग नहीं कर सकते। इसी को बोलते हैं समावेशी शिक्षा, सभी को समान मान के एक साथ शिक्षा देना। हाँ, पर ये चीज कर सकते हैं कि जो दिव्यांग बच्चों के लिए, उनके लिए आधारभूत संरचना आपको बनानी होगी। दिव्यांग बच्चों का जो क्लास है वो ग्राउंड फ्लोर पे होगा, ठीक है, सीढ़ी के बाजू में एक रोप बना होगा जिसपे वे चढ़ के जा सके, है ना, उनको आपको बैठने की समुचित व्यवस्था देनी होगी। लेकिन आपको निःशक्त बच्चों को सामान्य बच्चों के साथ ही पढ़ाना है, उसी को बोलते हैं समावेशी शिक्षा। आगे देखते हैं, एनसीएफ 2005 किस पर बल देता है बताइए? करके सीखने पर, करके सीखने पर, रटने पर बिल्कुल नहीं देता, समस्या हल करने पर, ये सभी किस पे बल देता है? करके सीखने पर, लर्निंग बाय डूइंग। किस पे देता है? लर्निंग बाय डूइंग, ठीक है, सभी यही बोलते हैं भाई। आगे देखते हैं, एनसीएफ 2005 के संबंध में निम्न से कौन से कथन सही है? सही है पूछ रहा है भाई, ठीक है। यह भारत की विद्यालयीन शिक्षा के संबंध में एक संवैधानिक संशोधन है, नहीं है ये। संवैधानिक संशोधन मतलब ऐसी चीजें जो कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट की गई हो, ठीक है। यह एनसीईआरटी द्वारा तैयार किया गया दस्तावेज है जो भारत की विद्यालयीन शिक्षा के संबंध में संस्तुतियां प्रस्तुत करता है। कौन बनाया जी एनसीएफ को? एनसीईआरटी बनाई है, तो ये ऑप्शन सही है। यह भारत में गुणात्मक शिक्षा के संबंध में यूनेस्को और भारत द्वारा, बिल्कुल नहीं है, अपने और यूनेस्को और भारत द्वारा हस्ताक्षरित नहीं है, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो अगर आप इसको देखोगे और एनसीएफ आपने पढ़ा होगा तो एनसीएफ किसने बनाया है? एनसीएफ आपकी एनसीईआरटी ने बनाया है। कब? 2005 में। और वो क्या है? विद्यालय के शिक्षा गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए एक दस्तावेज है, संवैधानिक संशोधन भी नहीं है। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा एनसीएफ के शिक्षक की भूमिका क्या है? मैं हमेशा बोलता हूं, एनसीएफ 2005 के अनुसार शिक्षक को किस रूप में देखा जाता है जी? शिक्षक केवल क्या है? एक सुविधादाता, सर्विस प्रोवाइडर। बहुत बार बोल चुका हूं मैं ये बात।
ये भी अच्छा क्वेश्चन है। शिक्षक अधिकार अधिनियम 2009 के अनुसार लागू कब हुआ? 1 अप्रैल 2010। वंचित वर्ग जो है, जिनके पास अभावग्रस्त वर्ग बोल सकते हैं, निकट प्राथमिक शाला की किस कक्षा में 25% आरक्षण? देखिए भाई, आपने वो पिक्चर देखी होगी हिंदी मीडियम, वो हमारे एजुकेशन सिस्टम पे ही बेस्ड है, है ना। कोई भी स्कूल हो, वहाँ जो गरीब वर्ग के बच्चे हैं, जो आरक्षित वर्ग के बच्चे हैं, उनके लिए 25 प्रतिशत, प्रतिशत सीट आरक्षित रहती है, ठीक है। कोई भी स्कूल हो ना, कोई भी, ये सरकार का नियम है, चाहे कितना बड़ा भी सरकारी स्कूल हो, ठीक। वहाँ कमजोर वर्ग के बच्चों के लिए 25% सीट आरक्षित रहती है। आरटीई में एडमिशन हुआ बोलते हैं ना अपन, आरटीई में हो गया, आरटी में हो गया, ठीक है, तो 25% आरक्षण रहता है। पर ये किस कक्षा में रहता है, ये बात आ गई कि ये किस कक्षा में रहता है। ये है भाई किसमें, शाला की प्रथम कक्षा में, वहां जहां से पढ़ाई चालू होती है उस कक्षा में, जहां से पढ़ाई, शाला में जहां से पढ़ाई होती है उस कक्षा में, है ना, पहली कक्षा में नहीं। अगर वहां केजी वन केजी टू चल रहा है तो आप उसमें डालो, क्यों? क्योंकि बीच की कक्षा में कैसे लेंगे, बीच की कक्षा में तो नीचे की कक्षा के बच्चे वाले आएंगे ना, तो वो तो जगह वैसी भरी रहेगी, जगह पूरी की पूरी हंड्रेड परसेंट कहाँ वैकेंट रहेगी, सबसे पहली कक्षा में। तो जो वहां प्रथम कक्षा होगी उसमें आपको आरक्षण मिलेगा, ऑप्शन होगा बी। आगे देख लेते हैं, इनमें से कौन एनसीएफ 2005 का मार्गदर्शी सिद्धांत नहीं है? नहीं है बोल रहा है। ये है बच्चों को ज्ञान को बाहर से जोड़ना, ये भी है क्या, रटंत से मुक्त कराना, बच्चों का समूही चौतरफा विकास करना, अंग्रेजी भाषा नहीं है, क्या है, मातृभाषा, क्या है, मातृभाषा में शिक्षा देना। भैया अगर आपको जानकारी नहीं होगी ना तो आज की शिक्षा व्यवस्था को देखते हुए आप क्या लगा दोगे, अंग्रेजी लगा दोगे, ठीक है। क्यों बोला तो गया है कि अंग्रेजी में भी तो पढ़ाना है करके, है ना। चलिए आगे देखते हैं। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 दस्तावेज में भाषा निहित है, ठीक है, आपका एन ई पी है ना, तीन भाषा का सिद्धांत देता है, ठीक है। और राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा आपको बहुभाषा, है ना, बहुभाषा, बहुत सारी भाषा में पढ़ाना है भाई, और इसको एक सोर्स मानना है।
राष्ट्रीय पाठ्यचर्या फ्रेमवर्क 2005 अपनी समझ खाली स्थान से प्राप्त की है, बताइए। व्यवहारवादी बिल्कुल नहीं, व्यवहारवादी में क्या होता है? टीचर सेंटर्ड। रचनावादी, संज्ञानात्मक सिद्धांत, मानवतावादी, ये तो है ही नहीं, ये भी नहीं है। रचनावादी, कंस्ट्रक्टिव, इसमें क्या होता है पता है? रचनावादी लोग बोलते हैं कि बच्चा ज्ञान का निर्माता है, वो खुद अपने अनुभव के अनुसार नए नए ज्ञान बनाएगा और वो ज्ञान को सीखेगा। व्यवहारवादी क्या बोलता है? बच्चे को कुछ नहीं आता, मैं उसके व्यवहार में परिवर्तन करके उसको डॉक्टर, इंजीनियर, चोर कुछ भी बना सकता हूँ। ठीक है, तो अभी की हमारी एजुकेशन पॉलिसी जो है वो सेंटर्ड है चाइल्ड सेंटर्ड में, ना कि टीचर सेंटर्ड में। तो यहाँ सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा रचनावादी। ठीक है, उसके बाद राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 की संस्तुतियों के संबंध में कौन से कथन सत्य नहीं है? ये कहा गया है एनसीएफ 2005 में क्या नहीं है। ठीक है, अब बताइए क्या नहीं है। विद्यालय को, है ना, देखिए ज्ञान को बाहरी जीवन से जोड़ना है, राष्ट्र के प्रजातांत्रिक मूल्यों का सम्मान भी है, परीक्षाओं में लचीलापन भी है। क्या नहीं है जी? विश्वविद्यालय को। भैया आपकी एनसीएफ स्कूल के लिए है ना कि विश्वविद्यालय के लिए, तो इसका आंसर होगा विश्वविद्यालय वाला आएगा ही नहीं। ठीक है, एनसीएफ 2005 में क्या बोला है? सबसे पहले तो बोला है जो स्कूल के ज्ञान है उसको बाहरी जीवन से जोड़ना, दूसरा रटंत प्रणाली, रटने की प्रणाली से क्या करना, मुक्ति दिलाना, तीसरा पाठ्य पुस्तक जो शिक्षा है वो पाठ्य पुस्तक केंद्रित ही ना रहे, केवल पुस्तक केंद्रित ना रहे, वो व्यवहारिक भी रहे, उनको व्यवहारिक ज्ञान दो, बच्चे को करके सीखने दो। उसके बाद कक्षा के जो गतिविधियों में क्या किया जाए, लचीलापन लाया जाए, परीक्षा में लचीलापन लाया जाए, कक्षा की गतिविधियों में लचीलापन लाया जाए। ठीक है, उसके बाद राष्ट्रीय मूल्यों के प्रति आस्थावान विद्यार्थी तैयार हो या राष्ट्रीय महत्व के बिंदुओं को पाठ्यक्रम में शामिल किया जाए। भैया आपको ऐसा ही ऐसा बच्चा तैयार करना है जो आपके समाज के लिए क्या हो, उपयोगी हो, जो हमारे राष्ट्र के लिए उपयोगी हो। चलिए आगे देख लेते हैं, है ना। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 में निम्न में से किस परीक्षा संबंधी सुधारों को सुझाया गया है? तो इसमें आपका क्लास 10 की परीक्षा को क्या किया गया है, ऐच्छिक किया गया है कि वो बोर्ड परीक्षा हो या ना हो। क्लास 10 की परीक्षा को क्या किया गया है, इसमें ऐच्छिक किया गया है। ठीक है, ऐच्छिक मतलब आपका मन है भाई।
एनसीएफ 2005 के अनुसार शिक्षक की भूमिका होनी चाहिए क्या? देखिए, शिक्षक की भूमिका केवल होती है एक सर्विस प्रोवाइडर की। शिक्षक को लचीलापन का गुण अपनाना चाहिए। शिक्षक को बहुभाषी का क्या करना चाहिए? सम्मान करना चाहिए। शिक्षक को करके सीखने पर बल देना चाहिए। शिक्षक को क्लास का वातावरण प्रजातांत्रिक बनाना चाहिए। तो इसमें जो सबसे बेस्ट ऑप्शन आएगा वो होगा शिक्षक की भूमिका सरल होनी चाहिए। ठीक है, शिक्षक एक सरल होना चाहिए, एकदम टीचर जैसे नहीं है बच्चे को मारना पीटना नहीं करना है, एकदम आपको सरल रहना है। ठीक, चलिए, जब शिक्षक, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जब शिक्षक बच्चों के समूह का एक अभिन्न अंग बनकर उसके व्यवहार की जानकारी लेता है, यहां बोल रहा है सभी समूह का अभिन्न अंग बनकर, मतलब शिक्षक खुद उस ग्रुप में शामिल हो जाता है जिस ग्रुप में बच्चे रहते हैं, तो उस निरीक्षण को क्या किया जाता है? ठीक है, औपचारिक निरीक्षण मतलब आप गए देखे नॉर्मल स्कूल टाइम में, अनौपचारिक निरीक्षण मतलब आप उसके घर जाके उसको देख रहे हो। ठीक है, असहभागी निरीक्षण मतलब आप उससे अलग होके देख रहे हो, सहभागी निरीक्षण मतलब आप उसके साथ रह के देख रहे हो। यहां बोला है समूह का हिस्सा बन रहे हो, मतलब आप उसके साथ रह रहे हो, तो इसका आंसर होगा डी, सहभागी निरीक्षण। ठीक है, शिक्षा का अधिकार 2009 के अनुसार विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को पढ़ाना चाहिए। विशेष आवश्यकता वाले बच्चे, ऐसे बच्चे जो पढ़ने लिखने में थोड़े से अक्षम हैं, जिनके हाथ पैर में थोड़ी प्रॉब्लम है, उनको कैसे पढ़ाना चाहिए? व्यावसायिक परीक्षण केंद्रों में जो उन्हें जीवन के कौशल सिखाए, बिल्कुल नहीं। आवश्यक सहायता प्रदान करते हुए घर पर उनके माता पिता को देखभाल करने वालों के साथ, बिल्कुल नहीं। उनकी व्यक्तिगत आवश्यकताओं को पूरा करने के प्रावधान के साथ समावेशी शिक्षा, बिल्कुल राइट। विशेष रूप से उनके गए बनाए गए स्कूलों के लिए, गलत। देखिए भाई, आपको विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को बिल्कुल भी उनके साथ विभेदीकरण, पृथक्करण, सेग्रेशन, सेपरेशन नहीं करना है। ये सब निगेटिव वर्ड है। आपको बच्चा कैसा भी हो, आपको सभी बच्चों के साथ मिला के पढ़ाना है। इसी को बोलते हैं समावेशी शिक्षा। शिक्षा सबके लिए, सब साथ मिलके पढ़ेंगे। आपको बच्चे को बिल्कुल भी अलग नहीं करना है, है ना। ये नहीं बोलना है कि घर में उसके माता पिता पढ़ाएंगे, ये नहीं बोलना है कि विकलांगों का जो स्कूल है वहां भेजे, वो उनकी मर्जी है, आपको नहीं करना है। ठीक है, आपको सभी बच्चों के साथ पढ़ाना है। इसी को बोलते हैं समावेशी, इंक्लूसिव एजुकेशन। ठीक है, हाँ, आपको क्या करना है, आपको अपने भौतिक संसाधनों को इस तरीके से नियोजित करना है, जैसे बैठक की व्यवस्था, बिल्डिंग में जाने की व्यवस्था, ताकि वो बच्चा भी आराम से अंदर स्कूल आ जा सके।
मूल्य एजुकेशन, मूल्य एजुकेशन मतलब आपका बोल देते हैं वैल्यू, वैल्यू एजुकेशन कब आवश्यकता होती है? प्राथमिक स्तर पर, प्राथमिक स्तर पर बच्चा मूल्य समझता ही नहीं है, माध्यमिक स्तर पर समझता है, महाविद्यालयीन स्तर पर उपरोक्त सभी, ऑप्शन होगा डी उपरोक्त सभी। क्योंकि भाई नैतिकता क्या होती है? नैतिकता आपके अंदर का वो पावर होता है जो आपको अच्छा बुरा करने से रोकता है, ठीक है। मूल्य क्या होता है? मूल्य समाज के वो प्रचलित नियम है जिसके अनुसार आपको कार्य करना है। तो भैया आपको जीवन पर्यंत, जीते जी मरते तक आपको अच्छा बने रहना है, तो मूल्य शिक्षा की आवश्यकता जिंदगी भर होती है, सभी में होती है। हाँ, आईसीडीएस कार्यक्रम बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आईसीडीएस कार्यक्रम खाली स्थान के आयु समूह के बच्चों के लिए बनाया गया है। आईसीडीएस का होता है भाई क्या? Integrated child development system, integrated child development system, ठीक है। क्या समय आपका एकीकृत बाल विकास, एकीकृत बाल विकास सिस्टम या स्कीम। तो ये होता है आपके जीरो से छह वर्ष के बच्चों के लिए। किसके? जीरो से छह वर्ष के बच्चों के लिए आईसीडीएस ने बना के रखा है, ठीक है। इसकी शुरुआत दो अक्टूबर उन्नीस सौ पचहत्तर को किया गया था, ठीक है, दो अक्टूबर उन्नीस सौ पचहत्तर आईसीडीएस की शुरुआत दो अक्टूबर उन्नीस सौ पचहत्तर को किया गया था। देखिए भाई, आप अगर एनईपी न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 पढ़े होंगे तो उसमें जो आपका शुरू में जो रहता है, है ना, फाउंडेशन स्टेज पाँच साल वाला, उसमें क्या बोलता है कि जब बच्चे की उम्र तीन साल रहेगी, उम्र तीन साल रहेगी, तब बच्चा तीन साल में कहाँ एडमिशन लेगा? आंगनबाड़ी में लेगा। कहाँ लेगा? आंगनबाड़ी में। और आंगनबाड़ी में कितने साल रहेगा? तीन साल रहेगा। तो इसकी उम्र कितनी हो गई? छह साल। तीन साल में जाएगा, तीन साल कहाँ पढ़ेगा? आंगनबाड़ी, तो छह वर्ष की उम्र तक, ठीक है। उसके बाद ये जो आईसीडीएस है ना, यही चलाता है किसको? आपके आंगनबाड़ियों को, है ना। तो आईसीडीएस क्या करता है, जो एकदम छोटे बच्चे रहते हैं ना, उन लोगों को तैयार करता है किसके लिए? प्राथमिक शिक्षा के लिए। किसके लिए? प्राथमिक शिक्षा के लिए। उसके बाद छह साल बाद बच्चे का एडमिशन कहाँ हो जाएगा? पहली क्लास में हो जाएगा, ठीक है। सो आईसीडीएस है ना, क्या? एकीकृत बाल विकास स्कीम किनके लिए है? जीरो से छह वर्ष के बच्चों के लिए, ठीक है। जैसे ही बच्चा कहाँ चले जाएगा? स्कूल में चल जाएगा पहली क्लास में, तो वो किसके अंदर आ जाएगा? शिक्षा विभाग के अंदर आ जाएगा, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही, काफी अच्छे क्वेश्चन थे, ठीक।